हेलो फ्रेंड्स, एग्ज़ाम रिलेटेड में आप सबका स्वागत है। आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ संघ की कार्यपालिका शक्ति। polity है ये। तो संघ की कार्यपालिका शक्ति का मतलब क्या होगा कि मतलब कोई भी कानून जब बन जाता है तो उसके बाद बन जाने, कानून बन जाने के बाद उसे एग्जीक्यूट यानी कि उसको लागू कैसे करना है, इस बात को कोई भी कानून बन गया उसको लागू करना है तो लागू कौन कौन करवा सकते हैं? इसमें राष्ट्रपति होते हैं, उपराष्ट्रपति, मंत्रिपरिषद, महान्यायवादी और कैग। तो सब लाइनें से हम सब लोग हम लोग पढ़ेंगे इसको। अभी स्टार्ट करते हैं राष्ट्रपति से। तो राष्ट्रपति कितने में है? अनुच्छेद बावन में। तो अनुच्छेद बावन में क्या है? भारत का एक राष्ट्रपति होगा। ठीक है, सबसे स्टार्टिंग में क्या है? जब कार्यपालिका में आप पढ़ेंगे तो सबसे स्टार्टिंग में राष्ट्रपति। तो अनुच्छेद बावन में क्या लिखा हुआ है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। और अनुच्छेद तिरपन में क्या लिखा हुआ है? संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है, वह तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति। इसका मतलब क्या हुआ कि संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है, अर्थात इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी जो प्रधानमंत्री काम करते हैं, आज कोई भी बिल पास हुआ तो उसमें पता है आप लोग को राष्ट्रपति का साइन होगा वहाँ पे। तो सारी हम, सारी चीज़ें नीचे हम लोग पढ़ेंगे। इसका मतलब हो गया संघ की कार्यपालिका शक्ति कि मतलब प्रधानमंत्री राष्ट्रपति के नाम पर कार्य करते हैं। और राष्ट्रपति जो होते हैं तीनों सेनाओं के सर्वोच्च कमांडर होते हैं। इनकी तीनों सेना जल, थल और वायु सेना की। अब यहाँ पे है योग्यता। राष्ट्रपति होने के लिए क्या क्या योग्यता या अर्हता इसको बोल सकते हैं। ये किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद अंठावन में। इसका हो गया कि भारत का नागरिक होना चाहिए। कोई भी राष्ट्रपति बन सकता है बशर्ते कि वो भारत का नागरिक हो। और उसकी आयु कितनी होनी चाहिए? तो पैंतीस वर्ष होना चाहिए। और क्या होना चाहिए कि लोकसभा का सदस्य बनने योग्य हो। लोकसभा का सदस्य कम से कम बने हुए और क्या लाभ के पद पर न हो, मतलब कोई भी उससे सरकारी गवर्नमेंट जॉब ना कर रहा हो, मंत्री के पद पर रह सकता है। और जब मंत्री के पद पर है तो उसको वहाँ से फिर जब राष्ट्रपति बन जाएगा तो वहाँ से हट के और राष्ट्रपति यानी कि वो मंत्री का पद जो था वो खाली हो जाएगा और वहाँ पे राष्ट्रपति वो बन जाएगा। लाभ का पद का मतलब क्या है कि संविधान के अनुच्छेद 102 के अंतर्गत संसद सदस्यों की योग्यताओं को निर्धारित करने के लिए लाभ का पद शब्द का प्रयोग किया गया। अब पूछ दिया जा सकता है आपसे कि लाभ का पद कितने अनुच्छेद में दिया हुआ है, तो अनुच्छेद 102 में दिया हुआ है। और क्या बोला गया है कि लाभ का पद शब्द का प्रयोग किया गया है कि अनुच्छेद 102 में अगर संसद के सदस्यों की योग्यता को निर्धारित करने के लिए ये बताया गया है लाभ का पद। परंतु ये जो है संविधान में परिभाषित नहीं किया गया है। अब आगे और जो है, आगे हम लोग पढ़ेंगे। कल उच्चतम न्यायालय में इसकी कैसे व्याख्या कहाँ है, ये सब कल पढ़ेंगे। अभी के लिए इतना ही। और आगे पढ़ेंगे हम लोग निर्वाचन। निर्वाचन के बाद हम लोग को पढ़ना है, उसके बाद कार्यकाल कितना होता है, निर्वाचन की पद्धति क्या होती है, कार्य शक्ति क्या होता है, उसका सत्र के रिलेटेड थोड़ा सा है, वीटो पावर, ये सब हम लोग अब कल पढ़ेंगे। Bye, take care.